दोस्तों आपका स्वागत है फर्निसिंग ब्रोप है आज हम इजी टू केरी स्टूल देखने वाले हैं देखे यह प्लास्टिक मट्रियल से बना हुआ स्टूल होता है देखे इस तरीके का है यहाँ पर हैंडल दिया हुआ है कि इसको आप इजी ली यहां से ओपन कर सकते हो देखे यह पूरा ओपन हो गया है कि इस तरीके का है इसके उपर जब आपको बैठना है तो आप बैठने के लिए इसको यूज कर सकते हो इसका जो हाइट है ओल्मॉस्ट ट्वेल इच के आसपास रहेगा देखिए 12 इच का इसका हाइट है अगर उपर की सरफेस का मेजरमेंट देखे तो 11 इच का यह वाला साइज है और यह 9 इच का है तो इनप सरफेस मिलती है एक वन परसन को बैठने के लिए जब इसकी जरूरत नहीं है तो आप इसको इस तरीके से क्लोज कर सकते हो देखे आप इसको आराम से अपनी कार की डिकी में भी रख सकते हो जब बाहर जाना है घुमने के लिए जा रहे है तो आपको एडिशनल चेर ले जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसको इजी लिए ओपन किया और आप कहीं पर भी रखते इसके उपर बैठ सकते हो अगर केंपेइनिंग के लिए जा रहे है ट्रेकिंग के लिए जा रहे है तो वहां पर भी इस तरीके के स्टूल आप यूज़ कर सकते हो इसके अंदर अलग-अलग कॉलर्स भी अवेलेबल रहते हैं यह वाला साइज ओल्मोस्ट ट्वेलीच की हाइट वाला था देखिए दूसरा कलर है इसके प्रमेट और से अंदर वेराइटी ओफ कलर अवेलेबल रहते हैं दोस्तों अगर इसका कोस्टिंग देखे तो ओल्मोस्ट शिक्संडेड रुपीस के आसपास इसका कोस्टिंग है वन पीस का इसके अंदर अगर दूसरा डिजाइन देखे दूसरी साइज का तो यह वाला ह है देखिए यह बड़ी साइज का स्टूल है कि इसको इस तरीके से आप ओपन कर सकते हो देखिए ओपन हो गया है जब इसके उपर बैठना है तो आप आराम से इस तरीके से इसके उपर बैठ सकते हो देखिए यह पूरा मतलब साइज अगर देखे उपर का तो वन पर्सन के लिए ए अगर्स का हाइट दे के दोस्तों तो इसका हाइट और एटीट इसका हाइट है यह और और का जो सर्फेस है वह आपอर्पस यह वह ऐस इसको बीज़ी इस तरीके से देखर एक्लोस कर सकते हो देखिए पूरा क्मोज हो गया है यहां से आप अराम से इसको उठा सकते हो तो अपनी कार के अंदर आप इसको गर सकते होगा पके हिइसाब से जहां पर स्पेसच कम होती है वहां पे अगर सुल की रिकवामन्ट पड़ती है तो आप इस तरीके के स्चूल को यूज कर सकते हो अगर कोस्टिंग वाइस देखे इसकी ऍंदर लगाया हुआ है उसके इसाब से देखे तो यह वाला स्टूल है यह value for money है दोस उसके साथ बात करके ओडर भी कर सकते हो